सेमान ले लिया है और अभी हम जाएंगे तो आज हम आ गए लूलू मार्केट में चौपिंग करने के लिए और मेडम का भी ओडर था कि आप लूलू ही जाके ये सेमान लेके लेकिन दो तिन चीजे हमें नहीं मिली तो फिलाल बता दिया हूं मेडम को कि ये चीजे यहां पर नहीं है एवरेबल आज एलकम बैक टो माई न्यू विलोग आसा करता हूं और उमीद करता हूं आई हॉप आप अच्छे होगे और मजह गाईज अब मैं जा रहा हूं कहां लूलू मार्केट यानि लूलू आइफर वहां से कुछ किराने का सेमान है वो मुझे लेके आना है और अभी फिलाल टाइम हो चुका है रात को ग्यारा बज कर कुछ तेरा मिनट फिलाल अब जाओंगा वापस आओंगा जब तक मुझे बारा आसानी से बज जाएगी फिलाल लूलू जाते है रात है और यहां पे गाड़ियो बगरा अभी रोड पे जादा नहीं चल रही है बहुत कम है जादा करिये डिलेवरी बोई वाले दोड रहे है भाई लेकिन बहुत कम लोग है इस समय रोड पे यहां पे लोग अभी रोड पे नहीं देख रहे हैं गाईज मुझे लूलू जाने में लग भग मेरे घर से 15-20 मिनट लग जाता है आराम से मेरे घर से जाने मे और मुझे जो शेमान चाहिए वो लूलू में ही मिल सकता है जो मार्केट है यहां का वहां नहीं मिल सकता है तो फाइनली मैं जा रहा हूँ कि लूलू है जो कि मैं पहुंच गया हूँ लेकिन इस समय में इस सारे पे हूँ और इस सारे खुलने के बाद में मैं जाऊंगा ल दोस्तों ये है चार नंबर गेट यानि लूलू और इस बिर्डिंग का पूरा नाम है समा मॉल किट और दो ये विश्किट हो गया राइस केक यहां से गाइज हमें लेना था रूबियान जो हमने ले लिया है समान अपना गाड़ी में रख दिया है अभी गबार हर भाई गलती करता है मैं भी गलती कर दिया इसको यहीं शोड दिया और गाड़ी के अंदर बैठने लग गया तो अभी गिर जाता उपर से लूलू से निकलते निकलते बारा बज के 6 मिनट हो गया है यानि मुझे लूलू के अंदर से समान लेते लेते तकरिबन 45 मिनट यानि 45 मिनट लग गया एक एक आइटम पहले से अंदर से डूंडा डूंड डूंड गया और बाना में डाला फिर बिल करवाया तो टाइम लग गया अभी फिलाल लूलू से निकल चुका हूँ जा रहा हूँ घर की तरह उच्छे पहले एक दोस्त के पाद जाना है क्योंकि दोस्त के लिए भी कुछ हैमान लिया था लूलू से वो भी हमें उनके घर देना है हाला कि उनका घर रस्ते में ही है तो जाते वकट उनको दे दूँगा उसके बाद अपने घर चला जाओंगा तो फिलाल एक इसारा था वो किरोस कर लिया और अभी एक इसारा और रहेगा जो कि मेरे घर तक जाने का क्या बता हम निकल भी जाए और नहीं भी निकल चकते हैं क्योंकि गाड़ी काफी दूर है तो देखते हैं कि गाड़ी निकल पाएगी या नहीं निकल पाएगी तो अभी निकल जाएगी गाड़ी यानि गाड़ी अब निकल जाएगी एलो में ही हम निकल जाते हैं गाड़ी मेरी श्पीट थी इसलिए मैंने एलो में ही निकाल दी दोस्तों आप मुझे तकरीबन तीन किलो मेटर लगबग गाड़ी और घुमानी पड़ गई क्योंकि मैं वीडियो रिकूडिंग में बात करते करते पता ही नहीं चला कि मुझे दोस्त के घर जाना है असल मैं जाना दोस्त के घर था और मैं पहुंच गया अपने घर के बैक साइड में तो वो सहमान देना जरूरी है उनका क्योंकि उनको मैं सामने से फॉन कर दिया था कि मैं लूलू मैं हूँ कुछ लेकर आना है क्या तो उन्होंने भी अपना सहमान बोल दिया था फिलालो सहमान मुझे देना पड़ेगा तो गाइज मैं हमेशा अपनी लाइफ के बारे में आप तक चीजे रखता रहता हूँ जो डूटी करता हूँ और कब कब मैं डूटी जाता हूँ तो ये सारी चीजे मैं आप तक रखने का काम करता हूँ और मुझे उमीद है कि ये चीजे आपको अच्छी लगेगी